रीट परीक्षा में अनियमितता के आरोप लगाने वाले डॉक्टर kirodi lal meena एक के बाद एक खुलासे कर रहे हैं। किरोड़ी लाल एक बार फिर नए खुलासे के साथ में हैं, उनसे बातचीत करते हैं। डॉक्टर साहब, इस बार आप क्या कहना चाहते हैं, एसओजी की जांच से आप क्यों संतुष्ट नहीं हैं?
देखो, एसओजी अभी तक बत्तीलाल जी तक नहीं पहुंची
हम्म,
और पहुंच भी नहीं पाएगी।
ऐसा क्यों?
ऐसा इसलिए कि बोर्ड का अध्यक्ष जो धर्मपाल जी हैं और उनके मित्र डॉक्टर प्रदीप पाराशर दोनों इस लीक में इन्वॉल्व हैं और प्राइवेट आदमियों के द्वारा ये काम कराया गया है।
हम्म,
पेपर डिस्ट्रीब्यूशन का, पेपर कलेक्ट करने का, एग्जाम की सामग्री देने का, अपना क्या है वो ऑब्जर्वर नियुक्त करने का, ड्यूटी लगाने का। तो अब ये कलई खुल गई। तो जो पेपर ले जाने वाले प्राइवेट लोग थे उनके हाथों से पेपर लीक हुआ है, वो भी शिक्षा संकुल से, जब माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का ऑफिस है स्ट्रांग रूम से। तो उस दिन अपना जो अध्यक्ष थे बोर्ड के और डॉक्टर अपने ये पाराशर जी, दोनों वहाँ मौजूद थे और उनकी उपस्थिति में ये सारा कबाड़ा हुआ है। और प्राइवेट लोगों के जो संस्थान है, तीन लोगों के जयपुर में, उनके प्राइवेट लोगों ने ये किया है, वो पकड़े जाएंगे तो बत्तीलाल भी आ जाएगा।
डॉक्टर साहब, जब आपके पास में सारे सबूत हैं, आप कह रहे हैं कि डीपी जारोली यहाँ पर थे, तीन संस्थान जो प्राइवेट हैं उनका नाम आपको पता है, तो फिर उन नामों को आप सबके सामने क्यों नहीं रखते?
एक बार प्रमाण पर्याप्त आ जाए, नाम है मेरे पास, लेकिन उनके बाकायदा प्रमाण जो उनको लिस्ट में डाला है बोर्ड ने, वो भी कागज मेरे पास नहीं आया।
हम्म।
आ जाएगा तब उजागर करेंगे।
डीपी जारोली पर किस आधार पर आप आरोप लगा रहे हैं? आप कह रहे हैं कि वो भी इस पूरे मामले में इन्वॉल्व।
डीपी जारोली को इस आधार पर लगा रहे हैं कि वो चौबीस तारीख को यहीं है जिस दिन पेपर लीक हुआ है।
हम्म, उससे क्या फर्क पड़ता है?
उससे ये फर्क पड़ता है कि स्ट्रांग रूम से जब सीसीटीवी कैमरे देखेंगे तो जारोली जी भी उधर जा रहे हैं।
हम्म, अच्छा, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के कार्यालय में।
यहाँ जयपुर के शिक्षा संकुल पर डॉक्टर प्रदीप जी भी जा रहे हैं और वो दो जिन्होंने लीक किया वो भी जा रहे हैं, उनके फोटो और सीसीटीवी कैमरे मिलेंगे।
हाँ, हम्म,
तो उनकी उपस्थिति में हुआ है तो उनकी बिना सहमति के हुआ है क्या? बिना जानकारी के हुआ है क्या? प्राइवेट की कैसे हिम्मत पड़ गई?
कौन है इसमें प्राइवेट? प्राइवेट कौन आ गया इसमें?
वो मैं बता दूंगा नाम।
जी।
प्राइवेट जो मैं तीन कॉलेज और एक स्कूल बता रहा हूँ, उनके कर्मचारी हैं।
हम्म, प्रदीप पाराशर को आप क्यों अभियुक्त मान रहे हैं इसमें?
मैं कहाँ अभियुक्त मान रहा हूँ, जांच कर, आरोप लगा रहा हूँ।
नहीं, आप आरोप लगा रहे हैं, आप अभियुक्त मानते हुए तो आरोप लगा रहे हैं।
ये हंड्रेड परसेंट सही है कि डॉक्टर प्रदीप पाराशर डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर जयपुर का था, बाकी बत्तीस जिलों में एडीएम कोऑर्डिनेटर थे डिस्ट्रिक्ट के।
हम्म, हम्म,
तो एक प्राइवेट व्यक्ति को डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर क्यों बनाया गया, जो अभिन्न मित्र माननीय जारौली जी के? क्या आवश्यकता पड़ी? और प्राइवेट कोऑर्डिनेटर ने प्राइवेट लोग ही लगा लिए, जबकि सरकारी कर्मचारी लगने चाहिए। अब उन, उन्होंने साजिश करके पेपर को लीक कर दिया, तो ज़िम्मेदारी किस पे फिक्स होगी? सरकारी कर्मचारी होता तो सस्पेंड भी होता, नौकरी से भी जाता, सब कुछ होता। अब तो बड़ा टेढ़ा काम हो गया ना।
तो जो डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर था उस पर जो सह समन्वयक थे, को कोऑर्डिनेटर थे, उनकी कुछ निगरानी भी रही होगी, चेक एंड बैलेंस जो चार और को डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर के सहयोग के लिए लगाए गए थे।
अब वो तो जांच से पता लगेगा।
हम्म,
चेक एंड बैलेंस के लिए तो बनाए थे वो, लेकिन उन्होंने शायद कुछ नहीं किया, वो भी मिले हुए थे।
हम्म। इसके अलावा भी कोई और लोगों के ऊपर आपको आशंका जो इस पूरे सिस्टम में रहे हो या जो, जिनको कहीं लगाया हो लिखित आदेश से या किसी और तरीके से?
सेंटर्स पर है, जिसके प्रमाण मैं दूंगा, जो सेंटर्स इसमें लिप्त थे, जिन जो ब्लैक लिस्टेड हैं और जिन्होंने पेपर लीक करने में बड़ी भूमिका निभाई है।
हम्म। जी। हम्म। डॉक्टर साहब, मुख्यमंत्री खुद कह चुके हैं दो दिन पहले कि अगर किसी सेंटर पर पेपर लीक हुआ है तो वहां परीक्षा दोबारा करा दी जाएगी, पूरी परीक्षा को दोबारा कराने की जरूरत नहीं। फिर भी आप सीबीआई जांच की मांग पर अड़े हुए हैं।
देखो, ऐसा है, एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि आप डिफ्रेंशिएट कर सके कितने लोग इसमें लिप्त थे, किस कितने कितने छात्र प्रभावित हुए, कितने नहीं हुए।
हम्म।
अगर डिफरेंस कर लें जब तो आप मत पोस्टपोन करो या मत रद्द करो, लेकिन इसमें तो डिफरेंस हो ही नहीं सकता कितने प्रभावित हुए।
हम्म।
तो, तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, सरकार को पालना करनी चाहिए।
क्या किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट का भी इन्वॉल्वमेंट इसमें सामने आ रहा है?
हाँ, स्कूल का, स्कूल का, कॉलेज का, एक कॉलेज एक स्कूल।
स्कूल का आ रहा है। डॉक्टर साहब, किस किस व्यक्ति से पूछताछ हो तो इस पूरे सिंडिकेट का खुलासा हो सकता है? आप कह रहे हैं कि कई लोग इस मामले में इन्वॉल्व।
बोर्ड के अध्यक्ष और डॉक्टर प्रदीप पाराशर से जांच पहले करनी चाहिए, वरना बाकी के मुलजिम भाग जाएंगे।
हम्म। इसके अलावा और batti lal meena और, और कोई कनेक्शन भी आ रहा है?
batti lal meena तो जरूरी है, लेकिन ये पेपर लीक करने वाला जिसने लीक किया है प्राइवेट आदमी दो ने, उन, उन्होंने बत्तीलाल को वो दिया है।
हम्म।
तो मेरे को ऐसा लगता है ये जो ये देने वाले हैं बड़े लोग, इन्होंने बत्तीलाल को गायब किया है और मेरे को आशंका है कहीं उसकी हत्या नहीं कर डाले।
डॉक्टर साहब, क्या इस मामले तक जा सकते हैं ये लोग कि बत्तीलाल की हत्या कर दें?
बिल्कुल जा सकते हैं, बिल्कुल जा सकते हैं, क्योंकि इसमें बड़े लोग हैं, बड़े लोगों पे नहीं अपराध कार्य।
हम्म।